BJP के नेता कह चुके हैं कि अगर सपा, बसपा और कांग्रेस समेत कई दल साथ आए तो आगामी चुनाव में BJP को कड़ी टक्कर मिलेगी। लेकिन बीजेपी सांसद Subramanian Swamy का मानना है कि अगर ममता, MAYAWATI और शशिकला साथ आते हैं तो 2019 में BJP के लिए असली चैलेंज होगा। PM MODI से लेकर BJP अध्यक्ष तक ये दावे करते हैं कि 2014 की तरह आगामी चुनाव में भी पार्टी बहुमत के साथ सत्ता में आएगी। BJP को किसी से कोई खतरा नहीं है, चाहे तमाम विपक्षी दल एक साथ ही क्यों ना आ जाए। लेकिन बीजेपी सांसद Subramanian Swamy ने ऐसा ट्वीट किया है जिसने सरकार के इन दावों पर सवाल उठा दिए हैं। स्वामी ने लिखा कि अगर ममता, MAYAWATI और शशिकला साथ आते हैं तो 2019 में BJP के लिए असली चैलेंज होगा। जैसा कि सभी को पता है कि 2019 में BJP को पस्त करने के लिए सभी पार्टियां एक हो गई हैं। अपने ट्वीट में स्वामी ने महागठबंधन के साथ साथ महिला शक्ति का जिक्र कर अपनी ही सरकार को आगाह किया है कि अगर तीन की तिगड़ी साथ आ गई तो BJP को जीत के लिए एड़ी चोटी का जोर लगाना पड़ सकता है। आपको बता दें कि बंगाल की टाइग्रेस ममता बनर्जी BJP के मिशन 21 के सामने सबसे बड़ी बाधा है। 2014 में ममता बनर्जी की टीएमसी ने 42 में से 34 सीटों पर कब्जा जमाया था। वहीं उत्तर प्रदेश में MAYAWATI इस बार अखिलेश के साथ गठबंधन कर चुनावी मैदान में उतर रही हैं, जिसने BJP की परेशानी पहले ही बढ़ाई हुई है। ऐसे में अगर माया, ममता और शशिकला साथ आते हैं तो वाकई पार्टी के सामने चुनाव जीतने की बड़ी चुनौती होगी। DB Live की रिपोर्ट।